सब्सक्राइब करें Gardening boy को और दबाएं बेल का आइकन और उसे सेलेक्ट करें ऑल ऑप्शन पे, ताकि आपको हमारी वीडियो सबसे पहले। दोस्तों का welcome करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल पे। तो दोस्तों आज हम बात करेंगे गुलाब पे। तो दोस्तों गर्मी बढ़ गई है, तो गर्मी बढ़ गई तो हमको अपने गुलाब को भी बचा के रखना है। तो देख सकते हैं ये मेरा गुलाब का प्लांट है, इसमें फंगस लग गई है। तो फंगस लगने का एक ही कारण होता है, जब हम अपने प्लांट को शाम को वाटरिंग करते हैं और उसके पत्तों पे पानी रुक जाए, तो आपको शाम को कभी वाटरिंग नहीं करनी है। तो आज इसी को हम बचाएंगे। तो सबसे पहले हम ये फंगस वाली जितनी टहनी है हम पूरी ये कट कर देंगे, क्योंकि फंगस को फैलने से हमें रोकना है। तो हम देखिए कैंची लेंगे और कैंची की मदद से इसको काटेंगे। तो ये देखिए इसको हमने काट दिया है। तो इससे घबराए ना, ये दोबारा से नई ग्रोथ ले लेगा। इसकी अपडेट भी मैं आपको ज़रूर दूंगा। तो जहाँ जहाँ फंगस लगी हुई हम इसके जितने पत्ते हैं सारे हटा देंगे। देखिए जितने भी इस पर फंगस लगी हुई है ये देख सकते हैं आप। अगर हम इसको नहीं बचाएंगे, इसकी कटाई छटाई नहीं करेंगे, तो ये फंगस हमारे पूरे प्लांट को जो है कि एक टाइम बाद ख़त्म कर देगी। तो आपके भी अगर प्लांट में अगर ऐसी प्रॉब्लम आ जाती है तो आप भी यही तरीका अपनाएं, आप घबराएं ना, आपका प्लांट नहीं मरेगा। तो दोस्तों ये देखिए हमने अपने पूरे प्लांट की जो है छटाई कर दी है बहुत अच्छे से। आप देखिए ये सारी जितनी हमारी ख़राब ब्रांचें थी हमने सब निकाल दी हैं। तो अब देखिए हमारा प्लांट जो है कि कुछ इस तरह का हो गया है। देखिए इनमें से मैं ये जो है एक कटिंग भी लगा के देखूंगा, ये कटिंग के लिए सही है। तो देखेंगे अगर लग गई तो सही है, एक्सपेरिमेंट हम करेंगे बस। तो आते हैं अपने प्लांट के तरफ। तो देखिए हमारा प्लांट है। अब हम इसे फंगीसाइड से हमें इसे नहलाना है। तो सबसे पहले ये देखिए कुछ पत्ते रह गए, ये पत्ते हम हटा देते हैं। तो लगभग सारे पत्ते हट गए हैं। तो अब हम इसे फंगीसाइड से एक बार इसे पूरे प्लांट को अपने नहला देते हैं, ताकि अगर कहीं फंगस रह जाए तो वो ख़त्म हो जाए, आगे फंगस ना फैले। तो ये देखते हैं, ये देखिए दोस्तों अगर आपके गमले में भी देखिए ऐसे घास जो है कि उग जाती है तो इस घास को आप हटा दें, क्योंकि हम प्लांट में जितना भी फूड डालते हैं वो ये घास ले लेती है और हमारे प्लांट को फीडिंग नहीं मिल पाती। तो दोस्तों ये देखिए हम अपने प्लांट की तरफ आ गए हैं। अब देखिए दोस्तों ये हमने इसमें आधे लीटर पानी में 2 ग्राम फंगीसाइड डाला है। और दोस्तों आपको फंगीसाइड दिखा देते हैं, आप जब भी फंगीसाइड ख़रीदें तो ये साफ़ कंपनी का ख़रीदें। देख लीजिए तो काफ़ी अच्छा फंगीसाइड है। तो ये आपको Gardening शॉप पे मिल जाएगा।
तो दोस्तों ये देखिए, आप देख सकते हैं इसको हमने इसमें घोल के रख लिया है। तो स्प्रे आप बोतल ले सकते हैं। और दोस्तों आपको ये Gardening शॉप पे बहुत आराम से मिल जाएगा। आप देख सकते हैं ये 250 ग्राम का है। तो ये आपको जो नर्सरी, लोकल नर्सरी होती है वहाँ पे आपको ये मिल जाएगा। तो ये देखिए, ये आपके लिए बहुत ज़रूरी चीज़ है। अगर आपके प्लांट जो नीचे से सड़ जाते हैं, ये उसी से बचाता है, फंगस लगने से बचाता है। और इसकी MRP यहाँ पे दे रखे हैं, देख सकते हैं। तो आप पता कर लीजिए, चाहे आप अगर आपको नहीं मिलता तो ऑनलाइन भी आप इसको मंगा सकते हैं। तो हमने इसमें रख लिया है। तो उससे पहले आपको एक और काम करना है। ये देखिए, आप एक ग्राम या 2 ग्राम ऐसे निकाल लीजिए और इसमें हल्का सा पानी डाल के इसको आपको एक पेस्ट बना लेना है। और उस पेस्ट को आपको देखिए कहाँ पे लगाना है। चलिए, तो ये देखिए, जहाँ से हमने अपनी ब्रांच कट की है वहीं पे हमको इसको लगा देना है। इससे क्या होगा कि गुलाब के प्लांट में एक बीमारी लगती है, डाई बैक। तो ऊपर से जो होता है कि प्लांट जो आपने जहाँ से कटिंग किया वहाँ से जो प्लांट है आपका ड्राई होना शुरू हो जाता है और धीरे धीरे नीचे आते हुए पूरा प्लांट ख़त्म हो जाता है। तो आप ऐसा कीजिए, जब भी आप कटिंग करें तो उसमें फंगीसाइड लगा दें ताकि आपकी जो डाई बैक वाली बीमारी है वो ना लगे। तो मैं भी ऐसे ही करता हूँ, क्योंकि इससे पहले मैंने कटिंग की थी तो मेरे 1-2 प्लांट मर गए थे। फिर मैंने इसमें फंगीसाइड लगाना शुरू किया तो मुझे बहुत अच्छा रिजल्ट मिला। तो आप भी ये काम अपनाएं, आप ज़रूर ये फंगीसाइड लेकर आएँ और उसके बाद फिर आपको अपने पूरे प्लांट को जो है कि स्प्रे कर देना है। तो देखिए, ऐसी आप मार्केट से स्प्रे बोतल ले लीजिए, ये 50 रुपये में आ जाती है। और आप बढ़िया क्वालिटी की भी ले सकते हैं तो वो आपको 200 रुपये तक मिल जाएगी। तो पूरे प्लांट को आपको नहला देना है। तो ये देखिए, पूरा प्लांट जो है कि हमारा नहा लिया है। अब देखिए दोस्तों, यहाँ पे मैंने अपने सारे प्लांट शिफ्ट कर दिए हैं। ये देखिए सारे प्लांट, और ये हमारा प्लांट इधर हमने अपना प्लांट रख रखा है। तो दोस्तों ये देखिए, इधर मैंने ये मिर्च की सीडलिंग कर रखी है, इधर हमारा पुदीना लगा हुआ है। तो दोस्तों आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। फिर मिलते हैं आपको एक नेक्स्ट वीडियो में।